फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि पृष्ठीय आवेश घनत्व से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक लिखें। तो सबसे पहले देखेंगे कि प्रति एकांक क्षेत्र क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश को ही पृष्ठीय आवेश घनत्व कहते हैं। इसे सिग्मा से सूचित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है कूलम प्रति मीटर स्क्वायर होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण इसका मात्रक जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी पूछा जाता है। तो आप आसानी से लिख पाएंगे कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश को ही पृष्ठीय आवेश घनत्व कहते हैं, जिसे हम लोग सिग्मा से सूचित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है कूलम मीटर स्क्वायर। हम लोग जानते हैं कि जो क्षेत्रफल होता है उसे स्क्वायर में मापते हैं, तो वही क्यू इसका कूलम हो गया, आवेश का मात्रक कूलम और ए तो क्षेत्रफल है तो इसका मीटर स्क्वायर, तो कूलम प्रति मीटर स्क्वायर इसका मात्रा हो जाएगा। और इसका विमीय सूत्र यहाँ पे देखेंगे ए टी एल के पावर माइनस टू। आप आवेश का विमीय सूत्र जानते हैं होंगे कि ए टी होता है और जो यहाँ पे ए स्क्वायर है तो टी एल के पावर माइनस टू, यहाँ पे आसानी से आप याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे दूसरा नंबर प्रश्न कि गॉस के नियम को लिखें। सभी प्रश्नों को आप एक कॉपी पर जरूर नोट्स बनाइएगा दोस्तों और इसे प्रैक्टिस करते रहिएगा क्योंकि इससे बाहर अब एक भी प्रश्नोत्तर नहीं छूटेगा। इसी तरह से प्रत्येक सब्जेक्ट को आपको दे दिया जाएगा ताकि बोर्ड एग्जाम में अब एक भी प्रश्नोत्तर ना छूटे। गॉस के नियम को लिखें तो इसे भी हम लोग बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे। किसी बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाला कुल विद्युतीय फ्लक्स का मान उस पृष्ठ के घेरे गए कुल आवेश का एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है। तो क्या हम समझे हैं कि किसी बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाला कुल विद्युतीय फ्लक्स का मान उस पृष्ठ के घेरे गए कुल आवेश का एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाई ई बराबर होगा हो जाएगा क्यू इंटू एक बटा एप्सिलॉन not. और जो एप्सिलॉन not होता है वह मुक्त आकाश की विद्युतशीलता होता है। बिल्कुल ही आसानी से लिखा गया है ताकि इस वीडियो को एक से दो बार भी अच्छे से देख लेते हैं तो आपको पूर्णतः याद हो जाएगा। और ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं कि आवेश के अध्यारोपण से आप क्या समझते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि आवेश के अध्यारोपण से आप क्या समझते हैं। तो जब बहुत से आवेश दिए गए हो तब किसी एक आवेश पर लगने वाला बल अन्य आवेशों के द्वारा लगाए गए कुल बल के सदिश योग के बराबर होता है। यहाँ पे इस चित्र को आप बना भी सकते हैं और नहीं भी बना सकते हैं। और यहाँ पे इसे आप जरूर याद रखिएगा कि वेक्टर ए बराबर होगा vector F one plus vector F two dash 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 vector F N तक, यानी कि अनंत तक इसका हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे वही यहाँ पे लिखा गया है, लिखा गया है कि जब बहुत से आवेश दिए गए हैं, मान लीजिए यहाँ बहुत से आवेश दिए गए हो, तब किसी एक आवेश पर लगने वाला बल अन्य आवेशों के द्वारा लगाए गए कुल बल के सदिश योग के बराबर होता है। तो वही यहाँ पे लिखा गया है। बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे हैं कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं। जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच अपेक्षित गति होती है तो कुंडली में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिससे परिपथ में धारा बहने लगती है और ऐसी धारा को प्रेरित धारा और इस घटना को ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। तो एक बार फिर से इसे रिकॉल करना चाहते हैं ताकि आपको पूर्णतः याद हो जाए एक बार में ही। जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच अपेक्षित जब गति होती है तो कुंडली में एक विद्युतवाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिससे परिपथ में धारा बहने लगती है और ऐसी धारा को प्रेरित धारा और इस इस जो घटने यानी कि जो घटना घटती है उसे ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। बिल्कुल इसी बिल्कुल ही आसानी से समझते चलेंगे ताकि बोर्ड एग्जाम में इससे बाहर तो आएगा नहीं। और यहाँ पे न्यूमेरिकल सवाल है कि 10 माइक्रोफैराड धारिता वाले संधारित्र को 5 वोल्ट तक आवेशित किया जाए तो उस पर आवेश क्या होगा, यानी कि Q का मान पूछा है। तो C बराबर 10 माइक्रोफैराड और V बराबर हुआ दिया गया है 5 वोल्ट और Q बराबर वॉट. तो चूंकि Q बराबर होता है CV, तो Q बराबर CV पर हम जब इसे रखेंगे इसका मान तो 10 माइक्रो गुने 5, ये यहाँ पे मात्रक को नहीं लिखा गया है, यानी कि जो यहाँ पे म्यू दर्शाया गया है इसका मान 10 के पावर माइनस सिक्स होता है। तो याद रखिएगा माइक्रो का मान 10 के पावर माइनस सिक्स, यहाँ पे 50 माइक्रो कूलम इसका राइट आंसर हो जाएगा। या इसे हम लिख सकते हैं पाँच गुने दस के पावर माइनस पाँच कूलम, क्योंकि आवेश का मात्रा कूलम होता है दोस्तों। तो यहाँ पे 50 होता 50 गुने दस के पावर माइनस सिक्स भी लिख सकते थे, सिक्स कूलम, तो इसे एक जीरो को हटाकर यहाँ पे माइनस जो 10 था वो उसे एक घटा दिए हैं तो माइनस पाँच कूलम इस यहाँ पे लिखा गया है। तो आप आसानी से समझ सकते हैं दोस्तों। न्यूमेरिकल और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जितने भी रहेंगे आपको बिल्कुल ही क्लियर कर दिया जाएगा परीक्षा से पहले दोस्तों। प्रेरणिक प्रतिघात क्या है, इसका मात्रक तथा बीमा लिखे। काफ़ी vvi प्रश्न है दोस्तों कि प्रेरणिक प्रतिघात क्या है, इसका मात्रक एवं बीमा लिखें। तो प्रतिवर्ती धारा परिपथ में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके प्रतिरोध को प्रेरणिक प्रतिघात कहते हैं, जिसे एक्स एल से सूचित किया जाता है और इसका जो मात्रक होता है वह ओम होता है, ओम होता है इसका मात्रक। और इसका जो बीमीय सूत्र होता है एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस थ्री ए के पावर माइनस टू होता है। इसका बीमीय सूत्र याद रखिएगा दोस्तों, ये ऑब्जेक्टिव के लिए जरूर याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव के लिए मात्रक और इसका बीमीय सूत्र। तो यहाँ पे सब्जेक्टिव में है कि प्रतिवर्ती धारा परिपथ में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके प्रतिरोध को ही प्रेरणिक प्रतिघात कहते हैं, जिसे हम लोग एक से एक्स एल से सूचित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है ओम होता है। और इसका बीमीय सूत्र एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस थ्री ए के पावर माइनस टू होता है। उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छी लग रही होंगी, तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों और इस वीडियो को अधिक से अधिक जरूर शेयर करने का प्रयास कीजिएगा अपने दोस्तों के पास, क्योंकि कम समय में ज़्यादा कैसे अचीव करते हैं इसी वीडियो के माध्यम से वह कर सकते हैं, इसी सीरीज के माध्यम से ही। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि साइक्लोट्रॉन के उपयोगों को लिखें। तो सबसे पहले जो लिखा जाता है दोस्तों कि साइक्लोट्रॉन के निम्न उपयोग होते हैं, ये वाला शब्द जरूर जरूर लिखिएगा अपने बोर्ड एग्जाम में। साइक्लोट्रॉन के निम्न उपयोग हैं, इससे पता क्या चलता है कि जो भी शिक्षक कॉपी को चेक करते हैं तो इसे आकर्षित हो जाते हैं दोस्तों। तो ये निम्न उपयोग जरूर लिखिएगा, ऐसा नहीं कि सीधा उपयोग लिखेंगे कि इसका उपयोग चिकित्सा क्षेत्रों में किया जाता है, तो यहाँ सभी लिख सकते हैं, लेकिन ये लिखने से ये फायदा रहता है कि आपको फुल में फुल अंक मिल जाएगा और इसका उपयोग भी पूर्णतः अगर लिखते हैं तो भी मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि कट जाएगा, लेकिन थोड़ा सा आकर्षित होते हैं तो दो में दो वह हंड्रेड परसेंट भी देख सक दे सकते हैं। तो साइक्लोट्रॉन के निम्न उपयोग होते हैं, अगर चार यहाँ पे बताया गया है या तीन, तो आप दो भी लिखते हैं बोर्ड एग्जाम में तो आपको फुल अंक मिल जाएंगे। तो इसका उपयोग चिकित्सा के क्षेत्रों में रेडियो सक्रिय पदार्थ उत्पन्न करने में किया जाता है साइक्लोट्रॉन का उपयोग, और इसका उपयोग आयन को जोड़कर ठोस की गुणवत्ता बढ़ाने में भी साइक्लोट्रॉन का उपयोग किया जाता है। और यहाँ पे है कि इसका उपयोग धनावेशित कण को त्वरित कर ऊर्जा प्राप्त करने में होता है, जिसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टर के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है दोस्तों। तो बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे। और यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे कि ये प्रश्न तो ऑब्जेक्टिव में तो हंड्रेड परसेंट आता है कि ब्यूस्टर का नियम होता है, तो मी बराबर टेन I P, ये ऑब्जेक्टिव में सौ परसेंट रहने वाले हैं इस साल, ठीक। तो यहाँ पे दो नंबर में है कि पारदर्शी माध्यम के लिए ध्रुवण कोण की स्पर्श जाया अपवर्तनांक के बराबर होता है, जिसे ही ब्यूस्टर का नियम कहते हैं। अगर आप परिभाषा नहीं लिखते हैं, अगर यहाँ पे आप लिखते हैं ये म्यू अपवर्तनांक है और टेन I P ये पारदर्शी माध्यम का ध्रुवण कोण की स्पर्श जाया है, अगर इतना भी लिखते हैं और ये समीकरण भी लिख देते हैं तो आपको दो नंबर मिल जाएंगे दोस्तों। तो परिभाषा के साथ जरूर लिखने का प्रयास कीजिएगा, इसे उन लोगों को डाउट ना रहे। तो पारदर्शी माध्यम के लिए ध्रुवण कोण की स्पर्श जाया अपवर्तनांक के बराबर होता है, जिसे ब्यूस्टर का नियम कहते हैं, म्यू बराबर टेन I P. और यहाँ पे जो प्रश्न है कि क्रांति कोण क्या है और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के दो शर्तों को लिखें। तो 90 डिग्री अपवर्तन कोण के संगत आपतन कोण को ही क्रांतिक कोण कहते हैं। तो इसे आप लोग अभी के अभी आपको याद हो गया होगा कि 90 डिग्री अपवर्तन कोण के संगत आपतन कोण को ही क्रांति कोण कहते हैं। और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के दो निम्न शर्त होते हैं, ये वाला शब्द तो जरूर लिखिएगा। पहला, आपतन कोण का मान क्रांति कोण से बड़ा होता है और दूसरा है प्रकाश की किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न में देखते हैं। और ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं स्क्रीन पर काफ़ी vvi प्रश्न है कि प्रकाश के व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्तों को लिखें। तो सबसे पहले हम बताए हैं कि निम्न वाला तो जरूर शब्द लिखेगा कि प्रकाश के व्यतिकरण के आवश्यक शर्त निम्न होते हैं, ये वाला शब्द जरूर लिखेगा स्टार्ट करने से पहले। ठीक, पहला है कि प्रकाश को कला संबंध स्रोत के रूप में होना चाहिए, दोनों स्लिटों के बीच की दूरी कम होनी चाहिए, यानी कि जो इसकी कला संबंध यानी कि दो स्लिटों के बीच की दूरी होती है वह बहुत ही कम होनी चाहिए दोस्तों, तो बहुत ही कम होनी चाहिए। और दोनों प्रकाश स्रोतों की आवृत्ति तथा तरंग दैर्ध्य समान होना चाहिए, यानी कि दोनों प्रकाश स्रोत जो होती है उनकी जो आवृत्ति होती है और उसकी तरंग दैर्ध्य लेमडा वह समान हो, होना चाहिए, यानी कि बराबर होना चाहिए दोस्तों। और प्रकाश स्रोतों को संकरा या पात-, पतला होना चाहिए, यानी कि प्रकाश स्रोत जो होती है उसे संकरा या पतला होना चाहिए। तो यहाँ पे आप तीन भी लिखते हैं शर्त या दो भी अच्छे से शर्त लिखते हैं तो आपका पूर्णतः अंक मिल जाएगा दोस्तों। चार इसलिए बताया गया है ताकि आप किसी भी को आप याद कर सकते हैं आसानी से। इन सभी प्रश्नों को कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा, इसे पता चलेगा कि बोर्ड एग्जाम में आप अच्छे से लिख कर आइएगा। और यहाँ प्रश्न है कि नाभिकीय बल के दो गुणों को लिखें। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि नाभिकीय बल के दो गुण निम्न होते हैं। तो सबसे पहले ये तो लिखना जरूरी है। तो नाभिकीय बल के दो गुण निम्न होते हैं। पहला, यह एक संरक्षित बल है, ठीक, यह प्रकृति में सबसे मजबूत बल है, यानी प्रकृति में सबसे मजबूत बल यही होता है नाभिकीय बल। और यह सिर्फ आकर्षण बल ही दर्शाता है, यानी कि एक वस्तु यहाँ है और एक वस्तु यहाँ है, इसके बीच वनली ये नाभिकीय बल जो होता है ये वनली आकर्षण बल ही दर्शाता है, न कि प्रतिकर्षण बल। तो यह वनली आकर्षण बल ही दर्शाता है। और यहाँ पे देखेंगे कि यह व्युत्क्रम वर्ग नियम का पालन नहीं करता है। यह जो नियम होता है, यह जो नाभिकीय बल होता है, यह व्युत्क्रम वर्ग नियम का पालन नहीं करता है। अगर आप दो पूछ बोर्ड एग्जाम में अगर दो गुण पूछा गया है तो दो ही गुण लिखे दोस्तों, ऐसा नहीं कि तीन लिखेंगे तो ज़्यादा मार्क्स मिल, मिल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता है बोर्ड एग्जाम में। दो पूछा गया है तो दो ही उत्तर दें। यहाँ पे आप दो को अच्छे से किसी दो को याद जरूर कर लीजिएगा, तीन गो तीन थोड़ जरूर याद करके जाइएगा क्योंकि दो आप आसानी से लिख सकते हैं, ठीक। तो यहाँ प्रश्न है कि लेजर के उपयोगों को लिखें। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि लेजर के निम्न गुण उपयोग होते हैं। पहला है इसका उपयोग सर्जरी के रूप में भी होता है। जो सर्जरी होता है शरीर की, उसमें रेजर का भी उपयोग किया जाता है और इसका उपयोग संचार व्यवस्था में भी रेजर का उपयोग करते हैं। और इसका जो उपयोग होता है रेजर का, या इंडस्ट्री में किया जाता है। इंडस्ट्री यानी कि बड़े-बड़े जो कंपनियां होती है, यानी कि बड़े-बड़े जो जगह इंडस्ट्री होती है, उसमें रेजर का उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग, जो रेजर का उपयोग वैज्ञानिक खोज में भी इसका उपयोग किया जाता है रेजर का। तो आप आसानी से लिख सकते हैं, बोर्ड एग्जाम में ऐसा प्रश्न आता है तो। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं ये तो हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम में आता है हर साल कि प्रकाश का विवर्तन क्या है। तीन होता है, प्रकाश का अपवर्तन, सॉरी विवर्तन, व्यतिकरण और ध्रुवण। तो ध्रुवण और व्यतिकरण और विवर्तन में से हंड्रेड परसेंट कोई एक आपके बोर्ड एग्जाम में रहेगा। तो इस वीडियो में हम लोग ओनली विवर्तन को देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में दोनों को देख लेंगे। तो पाँच सेट होने वाले हैं इस सीरीज में, तो पाँच सेट को अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में इससे बाहर एक भी प्रश्न उत्तर नहीं छूटेगा। लॉन्ग क्वेश्चंस हो या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो या सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, तो कोई भी प्रश्न आता है तो आप आसानी से उसे सामना कर पाएंगे। इतना आप में कॉन्फिडेंस भर देंगे परीक्षा से पहले कि एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा, पूरे गारंटी के साथ कर सकते हैं। तो प्रकाश के विवर्तन में क्या होता है, जब किसी तीक्ष्ण किनारों से होकर प्रकाश गुजरता है तो आंशिक रूप से मुड़ जाने की क्रिया को ही प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। आपसे एक बार में भी याद हो गया होगा, जब किसी तीक्ष्ण किनारों से होकर प्रकाश गुजरता है तो आंशिक रूप से मुड़ जाने की प्रक्रिया को ही प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छी लग रही होंगी, तो इसे शेयर एक बार जरूर कीजिएगा दोस्तों अपने दोस्तों के पास, क्योंकि कम समय में ज़्यादा अचीव कैसे करते हैं हमारे ही वीडियो से आप कर सकते हैं, कम समय में ज़्यादा अचीव, ये हमारा सौ परसेंट दावा है दोस्तों। और यहाँ प्रश्न की आयनीकरण ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, आयनीकरण ऊर्जा किसे कहते हैं? किसी परमाणु के एक इलेक्ट्रॉन को अलग करने के लिए आवश्यक जो ऊर्जा होता है वह परमाणु की आयनीकरण ऊर्जा कहलाता है। बिल्कुल ही आसानी से लिखा गया है ताकि आप एक से दो बार भी इस वीडियो को अच्छे से देख लेते हैं तो आपको पूर्णतः याद हो जाएगा कि किसी परमाणु से एक इलेक्ट्रॉन को अलग करने के लिए आवश्यक जो ऊर्जा होती है परमाणु की, यही ऊर्जा आयनीकरण ऊर्जा कहलाता है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न की परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं? तो वैसे पदार्थ जिससे विद्युत धारा का प्रवाह नहीं हो सकता है तो ऐसे पदार्थ को परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। एक बार मैं समझेंगे कि वैसे पदार्थ जिससे विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होते, यानी कि विद्युत धारा उससे प्रवाहित नहीं हो सकती है, तो ऐसे पदार्थ को परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। और ये ये महत्वपूर्ण बातें हैं कि इससे विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, बट इसके ऊपर विद्युत का प्रभाव होता है, यानी कि जो विद्युत धारा होती है इससे प्रवाह तो नहीं होता है, लेकिन विद्युत धारा का इस पर प्रभाव पड़ता है जरूर, तो याद रखिएगा ये। और परिभाषा पूछता है तो परिभाषा लिख देते हैं तो भी आपको फुल अंक मिल जाएगा, और इतना भी लिख देते हैं तो इससे भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको दो में दो अंक मिल जाएंगे। और यहाँ प्रश्न है कि किसी उच्च वोल्टता सप्लाई का आंशिक प्रतिरोध बहुत अधिक होना चाहिए, क्यों? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि किसी उच्च वोल्टता सप्लाई का आंशिक प्रतिरोध बहुत ऊंच होना चाहिए, क्यों? तो यदि उच्च वोल्टता स्रोत का आंतरिक प्रतिरोध कम होगा तो लघुपथित अवस्था में स्रोत से बहुत अधिक धारा प्रवाहित होती है और यह अत्यधिक धारा सुरक्षा की सभी सीमाओं को पार कर जाती है, जिससे उच्च वोल्टता स्रोत क्षतिग्रस्त हो जाता है। आपको एक बार में नहीं समझ में आया होगा, उम्मीद करते हैं, तो आपको फिर से समझाने का प्रयास करते हैं जो कि आपको हंड्रेड परसेंट समझ में भी आ जाए। तो यदि उच्च वोल्टता स्रोत का आंतरिक प्रतिरोध अगर कम होगा तो लघुपथित अवस्था में स्रोत से बहुत अधिक धारा प्रवाहित होती है, ठीक। और यह अत्यधिक धारा सुरक्षा की सभी सीमाओं को पार कर देती है, यानी कर जाती है, जिससे उच्च वोल्टता स्रोत क्षतिग्रस्त हो जाता है। तो इतना लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा। इसलिए हम कह सकते हैं किसी उच्च वोल्टता सप्लाई का आंतरिक प्रतिरोध बहुत अधिक होना चाहिए, यानी कि बहुत ऊंच होना चाहिए दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट हम प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि रदरफोर्ड के दो परमाणु मॉडल को लिखें। तो सबसे पहले लिखना चाहेंगे कि रदरफोर्ड के दो परमाणु मॉडल निम्न है। ये वाला तो शब्द जरूर लिखिएगा दोस्तों कि रदरफोर्ड के दो परमाणु मॉडल निम्न है। पहला, परमाणु का अधिकतर द्रव्यमान व समस्त धनावेश एक अत्यंत अत्यंत सूक्ष्म भाग में संचित रहता है, जिसे ही नाभिक कहते हैं, और नाभिक की त्रिज्या होती है दस के पावर माइनस दस मीटर। तो ये वाला याद रखिएगा, नाभिक की त्रिज्या ऑब्जेक्टिव में पूछता है कि परमाणु का अधिकतर द्रव्यमान व समस्त धनावेश एक अत्यंत अत्यंत सूक्ष्म भाग में संचित रहता है, यानी कि उसमें स्थित रहता है, जिसे ही नाभिक कहते हैं। ये पहला हो गया। और दूसरा, परिक्रमा करते समय इलेक्ट्रॉन की संख्या नाभिक में उपस्थित धनावेश के बराबर होता है, तथा तो हम कह सकते हैं कि परमाणु जो होता है वह उदासीन होता है। तो आप लिख सकते हैं कि परमाणु एक उदासीन भी होता है। तो पर, परिक्रमा करते समय इलेक्ट्रॉन की संख्या नाभिक में उपस्थित धनावेश के बराबर होती है, अतः परमाणु उदासीन होता है। इतना लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है अठारह प्रश्न कि विद्युतीय फ्लक्स क्या है, इसका मात्रक क्या होता है। तो विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं, और इसका जो एसआई मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम होता है, और इसका जो विमीय सूत्र होता है M L Q एम एल के पावर थ्री, टी के पावर माइनस तीन और ए के पावर माइनस वन होता है। इसका बीमीय सूत्र, बीमीय सूत्र को जरूर याद रखें और इसके मात्रक को भी, क्योंकि मात्रक और बीमीय सूत्र से ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएगा और यहाँ पे है तो यहाँ पे सब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाएगा, दो नंबर मिल जाएगा। तो विद्युत क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका जो मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम होता है और बीमीय सूत्र एम एल के एम एल के पावर माइनस तीन और टी के पावर माइनस तीन और ए के पावर माइनस वन होता है। और ये जो प्रश्न है यहाँ पे देखेंगे कि दिक्पात का कोण कह क्या है, नमन कोण भी पूछता है तो उसे अगले वीडियो में देख लेंगे। तो इस वीडियो में दिक्पात का कोण क्या है इसे भी देख लेंगे। तो पृथ्वी के किसी स्थान पर चुंबकीय याम्योत्तर और भौतिक भौतिक याम्योत्तर के बीच बने कोण को ही दिक्पात का कोण कहते हैं। बिल्कुल ही आसानी से समझ पाएंगे दोस्तों कि पृथ्वी के किसी स्थान पर चुंबकीय याम्योत्तर और भौतिक याम्योत्तर के बीच जो कोण बनता है उसे ही दिक्पात का कोण कहते हैं। इतना लिखते हैं तो आपको फुल अंक मिलेंगे। और यहाँ पे प्रश्न है बीसवां नंबर प्रश्न, जो कि आज का अंतिम प्रश्न है कि प्रतिवर्ती धारा किसे कहते हैं। तो वैसी धारा जो प्रत्येक अर्धचक्र में, यानी कि वैसी धारा जो प्रत्येक आधा चक्र में ही अपनी दिशा को बदल लेती है, यानी कि आधा चक्र काटने के बाद यह यह अपनी दिशा को बदल लेती है तो उसे ही प्रतिवर्ती धारा कहते हैं। और इसका जो आयाम होती है प्रतिवर्ती धारा का, वह नियत रहती है, यानी कि नियत कहने का अर्थ है वह नहीं बदलती है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं, ठीक। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसी पर तरह से महत्वपूर्ण सेशन आते रहेंगे ताकि बोर्ड एग्जाम में इससे बाहर एक भी प्रश्नोत्तर ना रहे, ना छूटे आपसे, यही हमारा पूर्णतः विश्वास है दोस्तों। तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों के पास। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीदों के साथ। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.